इनकी हिम्मत नहीं है बेरेज़गारी पर बात करने की वो लोग इतने पावर्फु लेंग का चैनल बंद करा देंगे पिछले कुछ समय से मेंश्रिम मीडिया की छविग गोदी मीडिया की रूप में सामने आने लगी है इसका एक कारिन ये है कि मीडिया सरकार की नीतियों की अलूचना करने की बिजाए सरकार के हर फैसले में उसके साथ खड़ा रहा है और उल्टा विपक्ष पर ही उंगली उठाता रहा है मेडिया भले ही सरकार की चापलूसी करता रहा पर डिबेट्स में ही कुछ विपक्षिन एताउने मीडिया पर सवाल भी उठाए हाल ही में दिल्ली चुनाफ के दौरान टाइमसनाव पर केजरिवाल का इंटर्विय हुआ एंकर द्वारा शाहिनबाग पर सवाल किये जाने पर केजरिवाल ने एंकर को मोधी से सवाल ना करने पर भूला आपको पाकिस्तानियों की बड़ी PROBLEM पड़िया भारत के लोगों की कोई PROBLEM नहीं है भारत के अंदर इतनी बेरोज़गारीे है हिंदूओं की, क्रिस्टेंज़ की पार्टसीस की सिक्कों की उनकी बेरोज़़़़़़़़़ी सौल भूगाई आप फिर शाहीन बारी, इसलिए अपने जान दूज के ध्यान भटकाने के लिए जिया आप फिर शाहिन बाग क्यों नहीं गई سब क्या जरूरत है क्या जरूरत है मैं आप से ये पूछ रहा हूँ आप अपने channel के जरिए एक منट उसे JNU के शातने जाते हैं मैं आप से पूछ रहा हूँ से आज तमाम intellectuals जाते आप गएते हैं मैं क्यों जाओं? मैं आपसे एक चीज पुछना हूँ जाओं. ये नहीं जाएंगे. मेरी बास सुनिए. We report, sir. We govern, sir. We have been, we have been, we have been, we have reported, we have not distanced ourselves. We are amongst चाहिन बाग. We have not distanced ourselves. We have not distanced ourselves. हमने school चलाएं, हमने hospital चलाएं, हमने सडके बनवाई, हमने CCTV कैमरे लगवाई, हमने जो उन्होंने देश के अंदर बवाल मचाया है, उन्होंने पूरे देश के अंदर जो बवाल खड़ा किया है, वो इसलिए खड़ा किया है कि उनसे बेरोजगारी नहीं बात करने की, इनकी हिम्मत नहीं है, वेरोजगारी पर बात करने की, वो लोग इतने पावरफुलेंग का चैनल बंद करा देंगे, इसलिए सारा दिन सुबह से शाम तक, केवल और केवल, हिंदू और मुसल्मान, हिंदू मुसल्मान करते हैं, ये दोश सारे धर्मों से बना इस देश के लिए हर रगती अपनी जान कुर्बान करने के लिए तयार है, और जो लोग इस देश को बाटने की कोशिश कर रहे हैं, उनके मनसूबे कभी सफल नहीं होंगे तो वहीं आज तक पर वोमेन सेफटी पर डिबेट में, कॉंग्रसी नेता अलका लांबा ने एंकर के तीखे सवालों का जवाब दिया और एंकर पर उंगली भी खड़ी की कोई ऐसा सुझाव, कोई ऐसी शिकायत, कुछ ऐसा नया नहीं है, सब छे सालों से निर्भिया से आज तक सेव वोही चीज़े रट रट के रट रट के वोही बोल रहे हैं निर्भिया से लेको देख लिया, क्यों थी ऐसे बताया है, यह जन्ड़ा आप चलाते हैं आपके चैनल नोने हैश्टेक चलाया, पीटों पे हैश्टेक चलाया, हम सिर्फ सुप्रीम कोड के गाइडलाइन्स का सम्मान करते हैं, इसलिए आपके जेनल में आना कॉंगरस में बंद कर दिया है, मैं अपने वेक्तिकर तौट पर आयू, महिला के तोर से 25 साल की राजनीती आज तक पर C.A. N.L.C. की मुद्ध पर बात करने के लिए जावी दक्तर को भी बुलाया गया था, एंकर ने जब सवाल में जावेद अक्तर को उलजाने की कोशिश की, तो अपने जवाब से जावेद ने एंकर को चुप करवा दिया देश का, हंदुस्तान का मुसल्मान क्यों डरा हुआ है? कौन से ऐसे लोग हैं जो अपनी राजनीती चमकाना चाहते हैं और उसके जरीए दरसल ये बताने की कोशिश की जारी है, कि अगर ये लागू हो जाता है, मोधी सरकार लागू कर लेती है? ऐसा कुछ नहीं? आपका एक तो आपका, एक तो सुनिए हैं, एक तो एक बास सुनिए हैं, जे आपका as an anchor, आपका सवाल हैं, कि आप नेटरल लहजे में बात करें, कौन से लोग हैं जो अपनी लीडर्शिप चमकाना चाहते हैं? उसी तो आपका बाएस मालू मुमना होता ह आप एक साइट पे हैं, आप एंकर हैं बीच में रही है, पहले तो ये भाशा गलत इस्तिमाल कर रही हैं, आप सरकार का जो आदमी ऐसा कहता है कि ये गलत है, वो अपनी लीडर्शिप नी चमकाना जाए, उसके बारे में नहीं बोलेंगी आप, ये आप ने तो तेह कर लिया किस साइट पे हैं, जर्नेलिस्ट को तैरी करना चाहिए, उसे न्यूट्रिल लहना चाहिए, अब सुनिए, पहले अपनी लेंग्वज आगे इसी मत इसके माल कीजिए, इसके साथ ही आज तक पर C.A.N.L.C. के मुद्धे पर बात करने के लिए OVC को भी बुलाया गया था, जब एंकर ने N.L.C. पर OVC को सवाल किये, तो OVC ने एंकर को सरकार के पक्ष में खडा रहने पर टोका, प्रधान मंत्री ये कह रहे हैं, तो कौन जूट बोल रहा है, आपके भाई जो बयान दे जाते हैं, आपसे सफाई मांगी जाती है, और उस समय आप जो बयान देते हैं न, उसके बाद वो पत्थर की लकीर मान ली जाती है, अब ग्रिम मंत्री ने कहा, प्रधान मंत्री ने कहा, नहीं ऐसा नहीं है, बात किस की मानी जाएगी? को सपोर्मेंट को सपोर्ट करते रहेंगे, मत करिये न, कभी सचाई को तो मान लीजिए, अगर मैं जूट कह रहा हूं, तो आप आदे घंटे के बाद मुझे बुला लीजिए, मैं तयार हूं सुनने के लिए, मैं तो मिनिस्ट्री होंफेस के वेब साइट से कोट करके बता करने के लिए वारिस पठान और सुबुही खान को बुलाया गया, जब सुबुही खान ने वारिस पठान पर इल्जाम लगाए, तो वारिस पठान ने इसका जवाब दिया और एंगर को भी टोका हसिये, राक्षस लगने बिलकुल, रावरों को धूर चपा दिया माई संस्कुती में, जितना हसिये, एंकार तो यहां पर रावड का नहीं तिका, लोजिक पर बात करिये, कुछ भी आके बोलने शुरू मत देते हैं, बिना डिगरी के वकी, बिना डिगरी के वकी, फंडेम पर देती हुजाए जाके, पढ़िये जाके, अपने बड़े भड़काव भाईजान से रख के यहां पर तोते की तरह मत बोला करिए, तो समझ के बोला करिए, तोता, बखवास, क्या हो रहा है? अरे, वोदी ने आपके गले में कुट्टे का पट्टा बं दिया है। अब वक्षे नेता और जंता मीडिया पर सवाल खड़े कर रहे हैं देखना ये है कि कब तक मीडिया सरकार के हर फैसले पर बिना सवाल किये सहमती जताएगा पंजाब टोडे रिपोर्ट अबाथ कि अबाथ से लेगा कि अबाथ लेकर रहे हैं